हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप? मैं Saurabh Dubey magnet brains Hindi medium पर आपका स्वागत करता हूं। उम्मीद करता हूं बहुत ही बढ़िया होंगे। और जैसा कि आप सभी को पता है कि हम पढ़ाई तो बहुत करते हैं, मेहनत बहुत करते हैं, प्रैक्टिस भी कर रहे हैं, लेकिन कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ प्रॉब्लम की वजह से maths में हमारे अच्छे स्कोर नहीं बन पा रहे हैं, है ना। प्रैक्टिस भी कर रहे हैं, बहुत सारे सवाल लगा रहे हैं, आपको आइडिया नहीं है, आपको पता ही नहीं है कि किस तरह के सवाल हमें लगाने हैं, किसको पहले लगाना होता है, किसको बाद में लगाना होता है, और बहुत सारी बातें हैं जिनके बारे में आज की वीडियो में हम डिस्कस कर रहे होंगे। तो स्टार्ट करने से पहले एक छोटी और ज़रूरी बात आपके लिए, जैसा कि आपको पता है मैग्नेट ब्रेन्स प्रोवाइड करता है हाई क्वालिटी एजुकेशन, जहां हिंदी मीडियम विद्यार्थियों को मिलती है छठी से लेकर बारहवीं क्लास तक की सारी क्लासेज बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट, और वहीं इंग्लिश मीडियम स्टूडेंट्स को मिलती है के जी टू ट्वेल्थ सारी क्लासेज बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। इन क्लासेस को देखने के लिए आपको किसी भी प्रकार का कोई पेड सब्सक्रिप्शन वगैरह नहीं लेना पड़ता है, ये सारी क्लासेज बिल्कुल फ्री में आपके लिए अवेलेबल हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं। और एक बात जरूरी और, आपको अगर ई नोट्स और ई बुक्स चाहिए तो उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। तो आइए देखते हैं वो कौन-कौन सी सात टिप्स हैं जिनको अगर आप फॉलो करेंगे तो आपके हंड्रेड परसेंट मतलब बहुत ही बेहतरीन नंबर आने वाले हैं, है ना। सबसे पहली बात है कि परीक्षा के सिलेबस और पैटर्न को समझें। हम गलती क्या करते हैं और हम क्या मतलब कहीं ना कहीं पचानवे परसेंट बच्चे ऐसी गलती करते हैं कि बस बुक आ गई और स्टार्ट कर दिया पहले चैप्टर से, देखा ही नहीं कि कितने चैप्टर हैं, कौन से चैप्टर में क्या-क्या है, कौन सा पोर्शन बीज गणित का है, कौन सा पोर्शन रेखा गणित का है, कौन सा पोर्शन अंक गणित का है, कौन से चैप्टर्स हमें अच्छे से आएंगे, किस चैप्टर में आपका ज़्यादा इंटरेस्ट है। पहले आपको कहीं ना कहीं इन चीज़ों पे ध्यान देना होगा, है ना। तो आपको एक लिस्ट बना लेनी चाहिए कि सर ये ये चैप्टर्स हैं, ये चैप्टर हमें अच्छे से आते हैं। होता है ना, कुछ चैप्टर्स होते हैं जो हमें पढ़ने में मज़ा नहीं आता, ऐसे सारे चैप्टर्स नहीं होते हैं, एक से दो चैप्टर ऐसे होते हैं जो अपने को पढ़ने में मज़ा नहीं आता maths में, तो अभी उनको साइड करना है। जो मान लो आपके बुक में अगर चौदह चैप्टर हैं तो बारह चैप्टर आपको अच्छे लग रहे हैं, बारह चैप्टर पे बिल्कुल बढ़िया पकड़ होनी चाहिए। तो इसीलिए पहला पॉइंट मैंने बताया कि परीक्षा के सिलेबस को समझो पहले, कौन कौन से टॉपिक्स हैं, अंक गणित का क्या है, बीज गणित का क्या है, कौन कितने नंबर का आ रहा है, तो ये सारी चीजें आपको पहले समझनी पड़ेंगी। इसके बाद से दोस्त आपको पैटर्न समझना पड़ेगा कि एग्जाम का पैटर्न क्या है। आप बहुत सारे लोग, अभी बहुविकल्पीय प्रश्न आता है आपके एग्जाम में, अब बहुविकल्पी एक नंबर का प्रश्न प्रैक्टिस नहीं करते हो आप, आप बस एनसीईआरटी करके चले गए जहां पर बहुविकल्पी है ही नहीं, एनसीईआरटी में बहुविकल्पी प्रश्न नहीं होता है। अब बहुविकल्पी प्रश्न आपके एग्जाम में आ रहा है तो कहीं ना कहीं अगर आपको पैटर्न पता होगा, मतलब कि उसमें बहुविकल्पी प्रश्न है, कभी-कभी एक कारण कथन वाला क्वेश्चन आता है, तो किस तरह तरह के क्वेश्चंस आ रहे हैं वो आपको पता होना चाहिए और उस तरह के क्वेश्चन पे भी आपकी प्रैक्टिस होनी चाहिए। होता क्या है, हम खतरनाक खतरनाक बड़े बड़े सवाल तो बना लेते हैं, लेकिन एक नंबर दो नंबर वाले सवाल हमसे नहीं बनते हैं, या हमारी प्रैक्टिस की कमी की वजह से वो सवाल कहीं ना कहीं छूट जाते हैं। तो ये बात ध्यान रखेंगे दोस्त, परीक्षा के जो सिलेबस है और जो पैटर्न है इस पे पूरी बढ़िया पकड़ होनी चाहिए आपकी। मतलब जो परीक्षा में पैटर्न आ रहा है कि कौन सा क्वेश्चन बहुविकल्पीय में कितने क्वेश्चन आएंगे, लघु उत्तरीय में कितने आएंगे, अति लघु उत्तरीय में कितने क्वेश्चंस आएंगे, दीर्घ उत्तरीय में कितने क्वेश्चंस आएंगे, है ना, ये बिल्कुल आपके माइंड में छपा होना चाहिए। ये सारी चीजें बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर होनी चाहिए अगर आपको बेहतरीन नंबर 95 से ज्यादा परसेंटेज लाने हैं अपने एग्जाम में तो। मेरी बात समझ गए? आइए दूसरे पॉइंट पे बात करें, अपना सिलेबस पूरा करें। इस पे तो हम ध्यान नहीं देते। हम क्या करते हैं, एग्जाम आने वाला है, अब एग्जाम में मान लो आपके पांच चैप्टर आ रहे हैं तो बस उन्हीं पांच चैप्टर पे हम लगे रहते हैं। अरे हमें बोर्ड एग्जाम देना है, फाइनल जो एग्जाम देना उसके बारे में भी तो सोचो। तो कहीं ना कहीं आप बेहतर रणनीति नहीं कर पाते हैं, है ना। जैसा कि आपने सुना होगा कि जिसके पास हथियार होते हैं वो वो युद्ध नहीं जीतता है। युद्ध कौन जीतता है? जिसके पास बेहतर रणनीति होती है। आप बाहुबली मूवी देखे होंगे, बाहुबली मूवी में आपने देखा होगा कि एक जो युवराज होते हैं उनके पास बहुत सारे हथियार दे दिए जाते हैं कि ये तो जीत जाएगा, है ना। और जो बाहुबली होते हैं उनके पास कम अस्त्र शस्त्र होते हैं, लेकिन वो अपना दिमाग चलाते हैं और वो कम अस्त्र शस्त्र से बेहतर रणनीति बना के क्या करते हैं, युद्ध जीत लेते हैं। तो कहीं ना कहीं आपकी रणनीति ही डिसाइड करती है कि आप बेहतर स्कोर कर पाएंगे कि नहीं कर पाएंगे। अपना सिलेबस पूरा करें, मतलब कि एक निश्चित समय में, एक फाइनाइट टाइम में, मतलब डिफाइन कर लो पहले से। जैसे आप अगर टेंथ क्लास में हैं तो कहीं ना कहीं दोस्त आपका सितंबर तक, सितंबर तक पूरा पूरा सिलेबस जो है बहुत ही बेहतरीन तरीके से क्या होना चाहिए, कवर हो जाना चाहिए। क्या क्या एनसीईआरटी कवर कर लेना है आपको, एनसीईआरटी कवर कर लेना है पहली बात। दूसरी बात, इसके साथ साथ जैसे आपने पहला चैप्टर कर लिया, previous year, previous year questions, previous year पिछले वर्षों में जो क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं, मान लो आपने चैप्टर वन पढ़ लिया, चैप्टर वन पढ़ लिया बिल्कुल चकाचक एकदम बढ़िया से एनसीईआरटी पढ़ लिया, पूरे कॉन्सेप्ट आपको क्लियर हो गए। अब देखो आपकी पिछले, मतलब कि पिछले सालों में पहले चैप्टर से कौन कौन से क्वेश्चंस, वास्तविक संख्याएं संख्याएं है ना आपका पहला चैप्टर, वास्तविक संख्याओं से कौन कौन से क्वेश्चंस आ रहे हैं, क्या आप उन क्वेश्चंस को बना पा रहे हैं। नई नई वैरायटी देखें कि एनसीईआरटी में तो नहीं है लेकिन इस तरह के भी क्वेश्चंस पूछ लिया गया, उनको कैसे डील करना है, ये सारी चीजें, ये सारी चीजें आपको बहुत बढ़िया से आनी चाहिए। तो एनसीईआरटी कर लेना है आपको, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस कर लेना है और एमसीक्यूज पे भी विशेष ध्यान देना है, क्योंकि यहां पर नंबर कट जाता है आपका। खूब मेहनत करते हो, सभी सवाल सही करके आते हो, 10 एमसीक्यू में से आपके 4 एमसीक्यूज ही गलत हो जाते हैं। क्यों? कहीं ना कहीं एमसीक्यू पे आप प्रैक्टिस नहीं करते हो, आपको लगता है कि सब कुछ तो आता है हमें, एमसीक्यू में क्या करना है, टिक ही तो करना है, कर लेंगे।
ये गलती नहीं करना है। एमसीक्यू आ रहा है तो खूब सारा एमसीक्यू पे प्रैक्टिस करो जो यहाँ पर कराया जाता है। मैग्नेट ब्रेन्स में आपको एमसीक्यूज भी कराया जाता है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो प्रीवियस ईयर में पूछे जाते हैं वो भी कराया जाता है, एनसीईआरटी भी कराया जाता है। तो हम उसी पैटर्न पर चलते हैं। क्लियर है बात? तो कहीं ना कहीं आपको अपना सिलेबस जो है वो सितंबर तक पूरा कर लेना है। इससे पहले हो जाए वेल एंड गुड, बहुत अच्छी बात है। इससे पहले भी अगर आप कर पाते हैं अगस्त तक तो भी बहुत अच्छी बात है, लेकिन सितंबर से लेट नहीं होना चाहिए, क्योंकि उसके पास हमारे पास अक्टूबर, सितंबर के बाद अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी भूल जाओ, फरवरी और भूल जाओ, जनवरी तक मतलब चार महीने ही बचे हैं आपके पास बेहतरीन रिवीजन करने के लिए, जो बहुत ज्यादा जरूरी है, जो बहुत ज्यादा जरूरी है। कॉन्सेप्ट और स्पीड पर काम करें। होता क्या है, सर पढ़ा रहे हैं, आपको सब कुछ समझ में आ रहा है, सर भी खुश हैं, आप भी खुश हो। एग्जाम में क्या हो गया, सब गड़बड़ हो गया, क्वेश्चन छूट गए सर। बहुत सारे लोगों के maths में क्वेश्चन छूटते हैं, आप लोगों को खुद ही पता होगा कि हाँ सर सही बोल रहे हो, कहीं ना कहीं स्पीड कम हो जाती है और आखिरी में तीन से चार क्वेश्चन छूट जाते हैं और जो हमें आते रहते हैं, मतलब आपको क्वेश्चन आता रहता है, कॉन्सेप्ट भी अच्छे से आता रहता है, फिर भी छूट जाता है। क्यों? क्योंकि आपकी स्पीड दोस्त क्या है, कम है। कैलकुलेशन पर ध्यान दो, कैलकुलेशन स्पीड कैसे बढ़ाएं, कौन से क्वेश्चन में कितना टाइम देना है ये डिसाइड करें आप, है ना। जैसे कुछ सेक्शन में paper section A section B, कुछ बहुविकल्पी है, अति लघुत्तरीय, पहले से ही डिसाइड कर लो किसमें कितना टाइम देना है। ये नहीं कि बस बैठ गए और जिद पकड़ लिए कि ये वाला क्वेश्चन मुझसे नहीं हो रहा, इसको तो बना के ही बढ़ूंगा आगे, maths में मैं अच्छा हूं, ऐसा कैसे हो गया कि ये क्वेश्चन मुझसे नहीं हो रहा, ये गलती मैंने की थी। मैं जब जेई का पेपर दे रहा था, एक क्वेश्चन था पैराबोला का, मेरे सामने आया और उस क्वेश्चन के पीछे मैं पड़ गया और पता है मैंने कितना, छह मिनट लगा दिया, जहां पर मुझे एक मिनट लगाना था उस क्वेश्चन में मैंने छह मिनट लगा दिया और मेरे क्वेश्चन, मेरे सवाल वहां पे छूट गए थे। तो कहीं ना कहीं आपको ये बात ध्यान देना है कि किस क्वेश्चन में कितना टाइम लगाना है, और ये तभी मेंटेन हो पाएगा जब आपका कॉन्सेप्ट बहुत ही बढ़िया हुआ। कॉन्सेप्ट कैसे बढ़िया होगा सर? समझ में तो आ गया लेकिन आपने प्रैक्टिस नहीं किया। जो क्वेश्चन समझ में आ जाए उसकी तरह से चार पांच दस क्वेश्चन आप प्रैक्टिस करें। ये नहीं कि बस maths आप लोग कैसे पढ़ते हैं, maths पढ़ते हैं कि बस बुक ले लिया, आता है आता है, पेज पलट लिया, आता है आता है, ऐसे नहीं मजा आएगा, ऐसे काम नहीं बनेगा। पेन होनी चाहिए, कॉपी होनी चाहिए। अब क्वेश्चन देखो, अब लगाओ, भले आता हो लगाएंगे, जितना पेन चलाएंगे वो आता है, सवाल तो बन रहा है, आपकी स्पीड भी बढ़ रही है। तो स्पीड पर भी काम करना है दोस्त और कॉन्सेप्ट पर भी काम करना है, है ना। ये जितने पॉइंट लिखे गए हैं सब बहुत ही बढ़िया से डिजाइन किया गया है, इस पे पूरा टाइम दिया गया है कि क्या-क्या कमियां आप लोग करते हो जिसकी वजह से कहीं ना कहीं नंबर आपके कमा रहे हैं। इसके बाद हम बात करेंगे इररिलेवेंट या बहुत कठिन प्रश्नों पर समय बर्बाद ना करें।
अभी मैंने एग्जाम्पल दिया था ना कि जेई का पेपर था मेरा और पैराबोला का क्वेश्चन मुझसे फंस गया। अब मैं जिद्दी आदमी, मुझे लगा कि नहीं ऐसा कैसे हो गया कि मैथ का क्वेश्चन मुझसे ना बने, मैथ तो मुझे बहुत अच्छे से आती है, मैं तो मैथ्स का टॉपर हूँ, ऐसा कैसे हो गया मैथ्स मुझसे नहीं बनेगी। मैं उस क्वेश्चन पे जिद कर लिया और मैंने छः मिनट में उसको बना भी लिया, लेकिन कहीं ना कहीं मैं अपना नुकसान कर लिया। मुझे पता होना चाहिए था कि किस क्वेश्चन पे कितना टाइम देना है। तो जो गलतियां दोस्त मैंने की है, मैं नहीं चाहता वो गलतियां आप लोग करें, है ना। तो जो बहुत कठिन है, आपको देख के क्वेश्चन आइडिया लग जाता है ना कि ये हार्ड है। कुछ क्वेश्चंस होते हैं जो देखते ही लग जाएगा अरे ये तो मुझसे बन जाएगा, उसको फटाफट बनाओ, आगे बढ़ो। जो पहले से ही आइडिया लग रहा है कि ये वाला तो नहीं हो पाएगा, अभी टाइम लगेगा इसमें, उसको बात के लिए आप छोड़ दें, है ना। ऐसा नहीं कि बस कोई क्वेश्चन पकड़ा और उस पर जिद पकड़ के बैठ गए कि नहीं इसको बिना किए आगे बढ़ूंगा ही नहीं। ये करते हैं बहुत सारे लोग, ये नहीं करना, है ना। स्मार्ट स्ट्रेटजी होनी चाहिए आपकी, बेवकूफ वाली हरकत नहीं करनी है दोस्त। हम क्या करते हैं, मोबाइल में, टीवी में ज़्यादा टाइम लगाते हैं। एक तो पढ़ाई करते हैं, चलो वो एक बार को ठीक है कि मोबाइल में आप पढ़ाई कर रहे हैं, लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं सोशल मीडिया पे, इंस्टाग्राम, फेसबुक, इन सब पे हम ज़्यादा टाइम व्यतीत कर रहे हैं। उसको दोस्त आपको कम करना होगा और हो सके अगर मेरी मानो तो उसको छोड़ दो, इस साल के लिए छोड़ दो, है ना। अभी दसवीं क्लास में हो, एक बेहतर नंबर की उम्मीद करते होंगे आप, तो ये इंस्टाग्राम अपने फ़ोन में ऐसे दबाओ, अनइंस्टॉल करो, हटा दो उसको, उड़ा दो, नहीं दिखना चाहिए। फेसबुक उसको उड़ा दो, अपनी आईडी सब गायब हो जाओ हर जगह से। यूट्यूब की जरूरत है क्योंकि यूट्यूब से आपको पढ़ाई करनी है। मतलब जितना कम समय इधर उधर फालतू चीजों में आप लगाओ उतना बढ़िया है, या मेरी मानो तो ना लगाओ, है ना। बस पढ़ाई, जहां पर यूट्यूब पर पढ़ाई हो रही, यूट्यूब को अपने फोन में रखो, इंस्टा हटा दो, फेसबुक हटा दो। ये फालतू की जितनी चीजें हैं जो हमारा समय लेती हैं, रोज ये सारी चीजें आपका डेढ़ से दो घंटा लेती हैं, है ना। कोई सोच रहा होगा नहीं सर मेरे तो तीन घंटे जाते हैं, जाता होगा दोस्त, ये नहीं करना है। टेंथ क्लास में हो, ये समय आपके पास दोबारा वापस लौट कर नहीं आने वाला। आ रही है मेरी बात समझ में? तो ये सारी चीजें अभी से गायब कर दो, इन चीजों पे अपना फालतू टाइम नहीं लगाना। ये मत सोचो कि सर ये कर लूंगा मैं, दिसंबर में उड़ा दूंगा क्योंकि एग्जाम तो फरवरी मार्च में होगा। नहीं, टेंथ क्लास में है, अभी से बिल्कुल सीरियस हो जाओ। ये मत सोचो कि अभी टाइम है, टाइम है, ये टाइम कब निकल जाएगा ना आपको पता भी नहीं चलने वाला। समझ रहे हैं मेरी बात? तो ये स्क्रीनों पे बिताए समय को कम करें, या हो सके तो इनको बिल्कुल जीरो करें। बस अपनी जरूरत की चीजों पर ध्यान दें जो पढ़ाई से रिलेटेड है, टेंथ क्लास से रिलेटेड है। आ रही बात समझ में? और फिर भी आप मोबाइल से भी पढ़ाई कर रहे हो, मैं बार बार अपनी क्लास में भी बोलता हूं, अभी भी बोल रहा हूं, मोबाइल से भी पढ़ाई कर रहे हो, चाहे कोई भी सब्जेक्ट पढ़ो, हमेशा कॉपी पेन लेकर बैठो। केवल देखने से कुछ नहीं होता दोस्त, बस ऐसे बैठ गए हो या लेट के देख रहे हो, कोई फायदा नहीं, उससे अच्छा मत देखो आप।
कॉपी पेन लो, नोट्स बनाओ और maths पढ़ रहे हो तब तो बहुत जरूरी है, क्योंकि मैं बार बार बोल रहा हूं maths पढ़ने की चीज नहीं है, maths प्रैक्टिस करने की चीज है। और प्रैक्टिस पढ़ के नहीं होती, प्रैक्टिस लिख के करके क्वेश्चन सॉल्व करके होती है। ये आपको करना ही पड़ेगा। ये सारा काम आज से ही स्टार्ट कर दो। ये नहीं सोचना कि अच्छा सर इतना बता के गए हैं कल से सब फॉलो करना, नहीं, अभी से फॉलो करेंगे। आगे देखेंगे, रिवीजन अच्छे स्कोर प्राप्त करने का एक कुंजी है। मतलब रिवीजन ही वो शानदार तरीका है जो आपके 95% से ऊपर मार्क्स ला सकता है, और कुछ नहीं। कितना भी आप पढ़ाकू हो, कितना भी बढ़िया आपको maths आती हो, अगर आपने टाइम टू टाइम रिवीजन नहीं किया चीजों का तो कोई फायदा नहीं है। अगर मैं सही बात बताऊं तो एनसीईआरटी की अगर मैं बात करूं ना, तो दोस्त एनसीईआरटी आपको कम से कम 8 से 12 बार पढ़नी पड़ती है। जो टॉपर होते हैं ना वो 8 से 12 बार रिवाइज करते हैं एनसीईआरटी को। मजाक लग रहा है ये? नहीं, मजाक नहीं कर रहा हूं मैं। पहली और दूसरी बार जब आप एनसीईआरटी पढ़ेंगे तो ये इसमें टाइम लगता है, ये टाइम टेकिंग होता है, इसमें टाइम लगता है जब आप पहली और दूसरी बार एनसीईआरटी पढ़ते हैं। लेकिन जब आप तीसरी बार, चौथी बार, पांचवी बार और जैसे जैसे टाइम ये चलता जाता है तो फटाफट होता जाता है। मतलब सारे क्वेश्चंस तब नहीं सॉल्व करते हम, जो इंपॉर्टेंट लगते हैं उनको सॉल्व करते चले जाते हैं। लेकिन पहली, दूसरी और तीसरी बार हर एक क्वेश्चन, हर एक उदाहरण, हर एक प्रमेय, ये सब कुछ आपको डिटेल में सॉल्व करके, प्रैक्टिस करके सॉल्व करना पड़ेगा। मेरी बात समझ पा रहे हैं? तो ये रिवीजन बहुत ज़्यादा जरूरी है। और रिवीजन कब कर पाओगे? रिवीजन तब कर पाओगे जब अपना सिलेबस जो है वो नवंबर तक आप बहुत ही बेहतरीन तरीके से पूरा कर लेंगे, तभी आपके पास 4 और महीने बचेंगे। इन 4 महीनों में आप एक शानदार बेहतरीन रिवीजन कर पाओगे। और ये रिवीजन कैसे करना है, क्या करना है, वो सब हमारी जिम्मेदारी है, उसकी टेंशन नहीं लेनी आपको। मैग्नेट ब्रेन्स पर सब कुछ कराया जाता है, आपको जरूरत है सिर्फ मेहनत करने की। प्रैक्टिस सेट सब कुछ यहाँ कराया जाएगा। पहले हम एक बार एनसीईआरटी अभी कवर कर रहे हैं, साथ में हम बहुविकल्पी भी कर रहे हैं, साथ में हम मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी कर रहे हैं। ये सब कंप्लीट होते ही आपको प्रैक्टिस सेट्स भी कराए जाएंगे जो बिल्कुल आपके एग्जाम पैटर्न्स पर बेस्ड होंगे। आपको प्रैक्टिस सेट्स भी कराए जाएंगे। तो जरूरी क्या है, नवंबर तक एनसीईआरटी बिल्कुल घोल के पी जाओ। मतलब कि नवंबर तक इतनी बेहतरीन एनसीईआरटी की पढ़ाई कर लो कि कोई भी एग्जाम्पल, कोई भी क्वेश्चन आपसे पूछा जाए होना चाहिए, फंसना ही नहीं चाहिए। एक बार मैं एक लड़की को पढ़ाने गया था, ये बहुत टाइम पहले की बात है। तो उससे मैंने बोला कि वो लड़की जो थी ना, थोड़ा सा मतलब कि उसको कान में ऐसे सुनाई नहीं देता था अच्छे से, कान में ऐसे फ़ोन वोन लगा के, होता नहीं ईयरफोन टाइप में लगाना, बोल भी नहीं साफ पाती थी। तो मैं देखा, मैं उसको भांप नहीं पाया कि ये पढ़ने में फर्स्ट टाइम था मेरा, मैं भांप नहीं पाया कि पढ़ने में अच्छी या बुरी है, कैसी है। वो आई मेरे पास तो वो तीन चार किताबें लेके आई जिसमें एनसीईआरटी भी थी, बाकी किताबों का मैं नाम नहीं लूँगा। तो मैंने बोला कि एनसीईआरटी से स्टार्ट करते हैं। बोली सर ठीक है। मैंने बोला आपको एनसीईआरटी में क्या डाउट्स हैं, डेमो क्लास थी मेरी, मतलब मैंने बोला अपने डाउट निकाल लो, आपके अगर डाउट मैं अच्छे से सॉल्व करा देता हूं, मतलब कि मैं बढ़िया पढ़ा दूंगा आपको। बोली ठीक है। तो मैंने पूछा एनसीईआरटी में कौन सा चैप्टर में डाउट है, क्या डाउट है बता दो। तो बोली मुझे तीन क्वेश्चन में डाउट है। तो मुझे लगा किसी क्वेश्चन में होगा डाउट, किसी तीन क्वेश्चन में, किसी चैप्टर में। तो बोली मुझे पूरी बुक में तीन क्वेश्चन में डाउट है। तो मुझे लगा कि मतलब ये तो ऐसे ही मतलब बड़ी बड़ी बातें कर रही है। अच्छा, उसके डाउट्स में जब देखा तो ऑप्शनल एक्सरसाइज होती है ना, जो मतलब वैकल्पिक प्रश्नावली होती है सबसे लास्ट में, जिसको करना या ना करना आपकी मर्जी होती है, उसको डाउट उसमें था। उसको डाउट बताने से पहले ना मैं उसका टेस्ट लेना चाहा कि ये सही बोल रही है या ऐसी लंबी लंबी फेंक रही है। मैंने उससे तीन चार क्वेश्चंस दिए एनसीईआरटी के, जो थोड़े मुश्किल क्वेश्चंस होते हैं, हमें पता होता हम टीचर हैं कि कौन से क्वेश्चन में बच्चे फंस जाते हैं, उसको मैंने दिया, इतना बेहतरीन तरीके से सॉल्व करके दी मुझे। तो उस लेवल की तैयारी चाहिए दोस्त, उस लेवल की तैयारी चाहिए। और उसके maths में फुल मार्क्स आए थे, 2018 की बात है ये, फुल मार्क्स आए थे। cbse की बच्ची थी वो, cbse बोर्ड से करती थी, तो 80 का एग्जाम था, 80 में उसके 80 मार्क्स आए थे, 100 आउट ऑफ 100 आए थे। इंटरनल में भी उसको 20 में 20 नंबर मिले थे। उस लेवल की तैयारी करवाना चाहता हूं आपको, लेकिन उसके लिए डेडिकेशन चाहिए, उसके लिए आपकी मेहनत चाहिए। मेरी बात समझ पा रहे हैं ये? तो अपना सिलेबस पूरा करो, एनसीईआरटी को जितनी बार हो सके उतनी बार आप रिवीजन करेंगे, क्योंकि रिवीजन करने से ही आपको एक गुड स्कोर मिल सकता है। क्लियर है ये बात? और सबसे आखिरी बात जो मैं पहले ही बता चुका हूं कि प्रैक्टिस पेपर करना है। cbse भी सैंपल पेपर रिलीज करती है, है ना, और स्टेट बोर्ड्स भी सैंपल पेपर रिलीज करते हैं। तो ये सैंपल पेपर आपको करना ही करना है। बहुत सारी बुक्स भी आती हैं जिसमें प्रैक्टिस सेट होते हैं, दस से बारह उसमें सैंपल पेपर होते हैं। उसको आप आखिरी टाइम पे नवंबर के बाद लगाएंगे, अभी नहीं, अभी से नहीं कि सर सर ने बोला था प्रैक्टिस पेपर करने को। प्रैक्टिस पेपर आपको नवंबर के बाद करना है, पहली बात। और प्रैक्टिस पेपर करके ना आप लोग छोड़ देते हो, एनालिसिस नहीं करते। एनालिसिस का मतलब जो गलत है उसको देखो कि कहाँ गलती है, उसको दोबारा सॉल्व करो, फिर देखो क्या आप दोबारा उसको सही सॉल्व कर पा रहे हो। तो उसका प्रॉपर एनालिसिस करना भी जरूरी है, नहीं तो प्रैक्टिस पेपर करने का कोई भी मतलब नहीं बनता।
तो ये सारी बातें थी। अगर जितनी भी बातें मैंने बताई इसको आप अपने मतलब कि डेली लाइफ रूटीन में फॉलो करते हैं, इस पे आप काम करना स्टार्ट करते हैं, तो निश्चित तौर पर 100% आपके 95 प्लस नंबर आने हैं। लेकिन इसके लिए दोस्त मेहनत लगेगी। सुनने में तो बहुत अच्छा लगा होगा, दो दिन बाद आप लोग भूल जाते हैं, भूलना नहीं है। प्रॉपर इसका स्क्रीनशॉट लेंगे और इस पर काम करना, जब तक आपकी आदत ना बन जाए ये चीजें, जब तक रोज देखना सुबह कि सर ने क्या बताया था, ठीक है। और जब एक महीने आप इस पे काम कर लोगे तो आपकी आदत बन जाएगी और बेहतरीन नंबर लाकर आप दिखाओगे। तो आज के लिए इतना ही था। ये वीडियो आप अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करेंगे जिससे कि वो भी एक बेहतरीन मार्गदर्शन उनका भी हो सके, है ना, वो भी अच्छा स्कोर प्राप्त कर सके। और आपको तो ये सारी चीज़ें फॉलो करनी ही करनी है। वीडियो को लाइक करेंगे दोस्त और अपने प्यारे से कमेंट्स करके बताएंगे कि क्या ये सारी बातें आपको समझ में आ चुकी हैं या नहीं आ चुकी हैं। एक ज़रूरी बात और आज के लिए इतना ही था। ज़रूरी बात यह है कि मैग्नेट ब्रेन्स प्रोवाइड करता है हाई क्वालिटी एजुकेशन और ये हमारे टॉप कोर्सेज हैं जो इंग्लिश और हिंदी दोनों ही माध्यम में अवेलेबल है। यहाँ पर cbse बोर्ड के साथ साथ हम अदर स्टेट बोर्ड्स भी कवर कर रहे हैं, जिसमें Delhi board, Bihar board, UP board, mp board और राजस्थान बोर्ड है। ये सारी क्लासेज बिल्कुल निःशुल्क, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट आपके लिए प्रोवाइड की जाती हैं। यूट्यूब पर अवेलेबल है, इनको देखिए, इनसे ज़बरदस्त तैयारी कीजिए। इसके साथ ही आप वैदिक मैथ्स क्रैश कोर्स और स्पोकन इंग्लिश की भी क्लासेस देख सकते हैं। हमें अदर सोशल मीडिया नेटवर्क्स पे फॉलो करना बिल्कुल नहीं भूलना है आपको। और, और एक ज़रूरी काम आपके लिए डिजाइन किया गया है ई नोट्स और ई बुक्स, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, तो इसको ग्रैब करना बिल्कुल नहीं भूलेंगे। अपना ध्यान रखेंगे दोस्त, जितनी बातें बताई गई हैं इनको अपने डेली रूटीन में फॉलो करेंगे। आज के लिए इतना ही था। Thank you so much.